नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, मैं विरल लेहरी, पुलकासागर विद्याभवन में आपका स्वागत करती हूँ विद्यार्थी मित्रों, आज हम सिखेंगे, कुक्षा सात्वी की इकाई छ, मालवजे फोजदार भाग दो, अब आगे देखते हैं दुसरा द्रश्य बिजुद्रश्य, स्थान, शिवाजी के दुर्ग का कमरा, दुर्ग एटले के किल्लो के शिवाजीना किल्लानो ओरडो, दोपहर का समय, वपोर्नो समय शिवाजी, तानाजी की ओर मोह फेर कर, के शिवाजी, तानाजी तरफ मोढ़ू फेरवीने ताना जी न जाने क्यों मेरे रदई में उस बालक के प्रती अगाध प्रेम उमड रहा है अगाध एटले के अपार के शिवा जी ताना जी ने कहे जे के कोण जाने ते बालक प्रती मारा रदई मा अपार प्रेम उभराई रहयों जे जब से वह मेरे सामने से गया है तब से मैं उसी के बारे में सोच रहा हूँ कि ज्यार्थी ते मारी सामेथी गयो छे त्यार्थी हूँ तेना विशेज विचार करी रहयो छू ताना जी महराज यह उसकी विर्ता और साहस का फल है के ताना जी कहे जे, माहराज आ तेनी विर्ता अने साहस नुँ परिणाम छे शिवा जी, तुम सच कहते हो, शिवा जी ताना जी ने कहे जे, के तु साचू कहे जे मैं उसकी वीर्टा पर मुग्द हूँ मुग्द एटले के मोहीट के हुँ तेनी वीर्टा उपर मोहीट छूँ इतनी छोटी अवस्था और इतना साहस कि आतली नानी उमर अने आतलो साहस जे सिवाजी के नाम से मुगल सेना कापती है उसके सामने एक बालक का इतना साहस के जह सिवाजी ना नाम थी मुगल सेना डरे छे थर-thर कापे छे एनी सामे आ नाना बालक नुँ अटलू साहस ताना जी इसमें भी क्या कोई संदे है संदे एट लेके शंका ताना जी कहे छे के तेमा पन कोई शंका छे दर्वान प्रवेशकर दर्वान दाखल धईने महराज एक बालक आपसे मिलना चाहता है के दर्वान प्रवेशकरी ने कहे जे के महराज एक बालक तमने मलवा इच्छे जे सिवाजी उसे बुला लाओ सिवाजी कहे जे के तेने बोलावी लाओ दर्बान के साथ मालवजी का प्रवेश दर्बाननी साथे मालवजी नो प्रवेश मालवजी माहराज आपका अपराधी मृत्युदंड पाने के लिए प्रस्तूत है के मालवजी कहे जे के माहराज तमारों अपराधी मृत्युदंड माटे हाजर छे शिवाजी विरपुत्र तुम इतनी जल्दी केसे आगए शिवाजी कहे छे के विरपुत्र तुम आटलो जल्दी केवी रिते आवी गयो मालवजी महराज आपसे विदा होकर में घर पहुँचा मालवजी कहे छे शिवाजी ने के माहराज तमारी विदाई लईने हुँ करे पहुंच्यो माता बड़ी देर से मेरी प्रतिक्षा कर रही थी के माता गणा समय थी मारी राह जोई रही हती देखते ही उसने मुझे छाती से लगा लिया एले के भेटी पड़ू के मने जोताज तरतज मा मने भेटी पड़ी उस समय मैंने सोचा कि मैं उससे सारा भेद कह दू परन्तु मेरी हिमत न पड़ी के ते समय ज मैं विचारियो के हुँ माने बधिवात कही दव परन्तु मारी हिमत न चाले अब मैं आपकी सेवा में उपस्थीत हू हवे हुँ तमारी सेवामा हाजर छू आप जो चाहे कर सकते है तमे जे इच्छो ते करी शको छो परन्तु मरने से पहले में एक बात ओर मागता हू कि परन्तु हुँ मरता पहला एक बिजी वातनी मागणी करवा इच्छू छू शिवाजी कहो वह कौन सी बात है शिवाजी कहे जे कि कहे ते कई वात छे मालवजी मेरी माकी देखरेक का समस्त भार आप अपने उपर ले लिजिए कि मालवजी शिवाजी ने कहे जे कि मारी माता नी सार संभाण नी बधिज जवाबदारी तमे तमारी उपर लई लिए पुत्र तुम सच्रों क्षत्रीय पुत्र हो। सिवा जी ते बालक ने कहे जे के विर पुत्र तुम खरे खर क्षत्रीय पुत्र जे। शीवा जी वीरों का आदर करता है के शीवा जी वीर पुत्रों नों आदर करे जे उनकी हत्या नहीं करता के तेमनी हत्या करता न थी अब तक में तुम्हारी परिक्षा ले रहा था के अत्यार सुधी मुतारी परिक्षा लई रहियो हतो वच एटले के बाड़क तुम मेरी परिक्षा में सफल हुए के बाड़क तुम मारी परिक्षा मां सफल थयो में तुम्हारा अपराध क्षमा करता हूँ अपराध एटले के वाक अथवा गुनो के हुँ तारो गुनो माफ करो जू मालव जी, शिवा जी के पेरों में गिर कर मालव जी, शिवा जी ना पगमा पड़ी ने आप धन्य है कि तमें धन्य जो शिवा जी, मालव जी को छाती से लगा कर शिवा जी, मालव जी ने भेटी ने वीर पुत्र जिस प्रकार तुम अपनी माता के दुख से दुखी होकर व्याकुल हो रहे हो उसी प्रकार मैं भी दुखी हूँ व्याकुल एटले के बेर्चेन कि वीर पुत्र जे रिते तु तारी माताना दुख थी दुखी थाई ने बेर्चेन थाई रहे हो जे तेवी रीते हूँ पन दुखी छू रात दिन में इसे चिन्ता में रहता हू कि किस प्रकार भारत माका दुख दूर करू कि हूँ रात दिवस एज चिन्ता मा रहू छू कि हूँ केवी रीते भारत माताना दुख दूर करू मालव जी माहराज यह शरीर आपका है मालव जी सिवा जी ने कहे जई कि माहराज आशरीर तमारू ज़े आपने मुझे जीवन दान दिया है कि तमे मने जीवन दान आप युझे मैं प्रतिज्या करता हू कि जब दब इस शरीर में जान है में कभी मात्रू भूमी की सेवा से पिछे न हटूंगा के हुं प्रतिग्ना करूँ छो के ज्या सुधी मारा शरीर मा प्राण ठे, जीव छे त्या सुधी मूं कदी मात्रू भूमी नी सेवा मा पाछो पडिश नहिं शिवाजी, विर्पुत्र में तुमसे यही आशा करता हुँ शिवाजी मालवजी ने कहे छे के विर्पुत्र हुँ तारी पासे आज आशा राखो छुँ तो विद्यार्थी मित्रो आ पाठमा ए जानवा मले छे कि एक नानू बालक के जे मालवजी पोता नाई माताना दुख थी दुखी छे तेवीज रिते शिवाजी ए भारत माताना दुख कई रितना दूर करे तेनीज चिन्तामा रात दिवस रहे छे अस्तु विद्यार्थी मित्रो आप देखते है व्याकरण विभाग में विशेशन विशेशन किसे कहते है जो सब्द संगना या सर्वनाम की विशेशता सुचित करता है उसे विशेशन कहते है अब देखते हैं विशेशन के भेद भेद यानी की प्रकार विशेशन के चार भेद है विशेशनना चार प्रकार छे पहला गुण वाचक विशेशन तो गुण वाचक विशेशन किसे कहते हैं जेस विशेशन से संगना के गुण दोश, रूप रंग, आकार प्रकार तथा दसा स्थिती आदिका बोध हो उसे गुण वाचक विशेशन कहते हैं कि जे वाक्यमा गुण, दोश, रूप, रंग, आकार, प्रकार तथा दसा स्थिती वगेरे दर्शावेलू हो उसे गुण वाचक विशेशन कहवाई जेसे, अच्छा लड़का, इसमें अच्छा शब्द गुण वाचक विशेशन है, बुरा आदमी, इसमें बुरा शब्द गुण वाचक विशेशन है, लंबा कद, इसमें लंबा शब्द गुण वाचक विशेशन है, गोरा रंग, इसमें गोरा गुण वाचक विशेशन ह सुडोल शरीर इसमें सुडोल शब्द गुणवाचक विशेशन है गरीब स्त्री इसमें गरीब शब्द गुणवाचक विशेशन है बिमार व्यक्ति इसमें बिमार शब्द गुणवाचक विशेशन है दुसरा संख्यावाचक विशेशन संख्यावाचक विशेशन किसे कहते है जो विशेशन संगना की संख्या बताए उसे संख्यावाचक विशेशन कहते है कि जह वाक्यमा संख्या दर्शयावेली होई तेने संख्यावाचक विशेशन कहवाई जैसे पाच उंगलिया इसमें पाच शब्द संख्यावाचक विशेशन है दो आखे इसमें दो शब्द संख्यावाचक विशेशन है चार लड़के इसमें चार शब्द संख्यावाचक विशेशन है साथ दिन इसमें साथ शब्द संख्यावाचक विशेशन है पचास साल इसमें पचास सब्द संख्या वाचक विशेशन है कुछ पेड इसमें कुछ सब्द संख्या वाचक विशेशन है तिसरा परिमाण वाचक विशेशन परिमाण वाचक विशेशन किसे कहते है जो विशेशन संगना का परिमाण यानि की वजन, तोल, माप की जानकारी दे उसे परिमाण वाचक विशेशन कहते है कि जे वाक्यमा वजन, तोल, माप वगेरे आपेलू होई तेने परिमाण वाचक विशेशन कहवाई जेसे दो लिटर तेल इसमें दो लिटर परिमान वाचक विशेशन है पांच मीटर कपड़ा इसमें पांच मीटर परिमान वाचक विशेशन है ताई गंटा इसमें ताई परिमान वाचक विशेशन है थोड़ा दूध इसमें थोड़ा शब्द परिमानवाचक विशेशन है दो किलो शबकर इसमें दो परिमानवाचक विशेशन है चोथा सार्वनामिक विशेशन जो सर्वनाम संगना के पहले आकर उसके विशेशता बताता है उसे सार्वनामिक विशेशन कहते है जे सर्वनाम संगनानी पहला आवीने तेनी विशेशता दर्शावतु होई तेने सार्वनामिक विशेशन कहे छे जैसे वह पेड आमका है इस वाक्य में वह शब्द सार्वनामिक विशेशन है यह कमरा नया है इस वाक्य में यह शब्द सार्वनामिक विशेशन है मेरा घर पास में ही है इस वाक्य में मेरा शब्द सार्वनामिक विशेशन है आपकी पुस्तक मेज पर है इस वाक्य में आपकी शब्द सार्वनामिक विशेशन है आगे निम्न लिखीत वाक्यों में से विशेशन छाट कर उनके भेद लिखिये पहला परिश्रमी छात्र कभी असफल नहीं होते इस वाक्य में परिश्रमी शब्द गुणवाचक विशेशन है आगे अब्दुल 20 किलो आटा लाया इस वाक्य में 20 किलो शब्द परिमाण वाचक विशेशन है आगे रामने 5 मिटर कपडा खरीदा इस वाक्य में 5 मिटर शब्द परिमाण वाचक विशेशन है आगे 25 छात्रों ने सही उत्तर दिये इस वाक्य में 25 सब्द संख्या वाचक विशेशन है और दुश्रा सब्द सही गुण वाचक विशेशन है आगे दिपावली पर हमने बहुत मिठाई खरीदी इस वाक्य में बहुत शब्द परिमाण वाचक विशेशन है आगे रेश्मा के पास तीन किताबे है इस वाक्य में तीन शब्द संख्या वाचक विशेशन है आगे कोच लड़के बगीचे में खेल रहे है इस वाक्य में कोच शब्द संख्या वाचक विशेशन है आगे माने चाई में थोड़ा दूद डाला इस वाक्य में थोड़ा शब्द परिमाण वाचक विशेशन है आगे वे लड़के शोर मचा रहे है इस वाक्य में वे शब्द सार्वनामिक विशेशन है आगे आप किस आत्मी की बात कर रहे है इस वाक्य में किस शब्द सार्वनामिक विशेशन है अस्तु